जय माता दी। आप सभी का आपके अपने चैनल Astrofriend Anshu में स्वागत है। मैं डॉक्टर अंशु गुप्ता आज के इस वीडियो में बताने जा रही हूँ, लड्डू गोपाल सबके घर में होते हैं। कुछ लोग लड्डू गोपाल जी की विधिवत सेवा करते हैं, नियम से उनका पूजन करते हैं, चार टाइम का भोग लगाते हैं, उनके वस्त्र बदलते हैं, नहलाना धुलाना अपने साथ में रखते हैं। कुछ लोग सिर्फ लड्डू गोपाल जी अपने घर में रखते हैं, पर उनको पूजा और नियम के बारे में नहीं पता है। कुछ लोग डर जाते हैं कि हमें लड्डू गोपाल जी रखने चाहिए या नहीं रखने चाहिए। आज के इस वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ कि किन बातों का आपको ध्यान ज़रूर रखना चाहिए यदि आपके घर में लड्डू गोपाल जी हैं। और लड्डू गोपाल जी क्या हमें उपहार स्वरूप किसी को देने चाहिए या किसी से लेने चाहिए? आज इन सभी बातों पर आज के वीडियो पे हम चर्चा करेंगे। वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा, वीडियो आपके लिए बहुत ही लाभकारी साबित होने वाली है। और यदि आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करके ऑल पर क्लिक ज़रूर करें। सभी के घर में लड्डू गोपाल जी होते हैं। कुछ लोग लड्डू गोपाल जी की पूरे नियम के साथ पूजा करते हैं। लड्डू गोपाल जी को हमेशा अपने घर का एक सदस्य मानना चाहिए। उन्हें सुबह उठाना, उनको नहलाना, खिलाना पिलाना, मौसम के अनुसार उनको वस्त्र पहनाना, उनके पास उनके खिलौने रखना, लड्डू गोपाल जी का प्यार से एक नाम भी रखना चाहिए और उनके साथ बातें भी करते रहना चाहिए। यदि आप इस नियम को फॉलो कर सकते हैं तो आपके जीवन में किसी भी प्रकार की कोई समस्या नहीं उत्पन्न होगी। आपकी हर परेशानी, हर दुख, हर तकलीफ गोपाल जी दूर करेंगे। और यदि आप पूरे नियम को नहीं निभा सकते हैं तो कुछ लोग मेरे से पूछते हैं, क्या हम नियम नहीं निभा सकते तो लड्डू गोपाल जी को अपने घर में नहीं रख सकते हैं? बिल्कुल रख सकते हैं। आप अपने घर में लड्डू गोपाल जी को रखिए और आप चार टाइम का नियम नहीं निभा सकते हैं तो लड्डू गोपाल जी को माखन मिश्री का भोग लगाइए। माखन मिश्री और तुलसी पत्र गोपाल जी को बहुत ही प्रिय है। अब आपके जीवन में यदि कोई परेशानी, कोई समस्या आ रही है तो आपको लड्डू गोपाल जी को ग्यारह तुलसी पत्र अर्पित करने हैं, उनसे अपनी समस्या कहनी है और उसके बाद वो तुलसी पत्र जो आपने उन्हें अर्पित करे हैं उसमें से दो तुलसी पत्र का सेवन आप स्वयं करें। अपनी समस्या लड्डू गोपाल जी को सौंप के घर से निकलें। आपके जीवन में जो भी परेशानी, अड़चन, बाधा आ रही थी वो दूर हो जाएगी। किसी भी प्रकार की समस्या हो सकती है, कार्य नहीं चल रहा है, शादी नहीं हो रही है, स्टडीज़ अच्छे नहीं चल रहे हैं, जॉब में परेशानी आ रही है, व्यवसाय में परेशानी आ रही है, संतान नहीं हो पा रही है, तो करिए लड्डू गोपाल जी की सेवा, आपके जीवन के समस्त कष्ट दूर हो जाएंगे।
मेरे से बहुत सारे लोग ये भी पूछते हैं, क्या हमें लड्डू गोपाल जी देने चाहिए उपहार स्वरूप? क्योंकि जैसे दिवाली है या शादी है, शुभ मांगलिक कार्य घर में होते हैं, तो ऐसी स्थिति में लड्डू गोपाल जी, गणेश जी, राधा कृष्ण जी की मूर्ति उपहार स्वरूप दी जाती है। पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। ये हमारे घर में शुभ संकेत हैं, हमें इनको उपहार स्वरूप नहीं देना चाहिए। गणेश जी की प्रतिमा हो, लड्डू गोपाल जी की प्रतिमा हो, राधा कृष्ण जी की प्रतिमा हो, उपहार स्वरूप बिल्कुल भी नहीं देना चाहिए। आप अपने घर की बरकत औरों को दे रहे हैं, थोड़ी आप लीजिए, थोड़ी आप लीजिए, तो अपने घर की बरकत बरकत को आपने अपने ही घर में रखना है। कभी भी किसी भी देव प्रतिमा को आपने उपहार स्वरूप नहीं देना है। आपको लगता है कि आपके घर में किसी बच्चे को या परिवार के किसी सदस्य को बहुत जल्दी जल्दी नज़र लग जाती है, जिसके कारण आप परेशान रहते हैं, तो ऐसी स्थिति में आपने तुलसी पत्ते की माला बनानी है। ग्यारह पत्ते लीजिए, इक्कीस पत्ते लीजिए, इसकी माला बनाइए और लड्डू गोपाल जी को चढ़ाइए। ऐसे आपने 21 दिन तक चढ़ानी है। उसके बाद जो तुलसी पत्र आपके पास सारे इकट्ठे हो जाएंगे, उनको एक पीस के पाउडर फॉर्म बना लें। पाउडर बनाने के बाद जिसको भी आपको लगता है कि नज़र बहुत जल्दी जल्दी लगती है, उन्हें चुटकी भर वो पाउडर लाल रंग के पैकेट में, यानी कि एक लाल रंग का पेपर लेके उसमें रख के उन्हें हमेशा अपने पास रखने के लिए कहिए और रोज़ सुबह एक चुटकी उन्हें पाउडर आपने शहद में मिलाकर चटाना भी है। ऐसी स्थिति में उन्हें किसी भी प्रकार की कोई नज़र, कोई टोक, कोई बाधा नहीं लगेगी। तो मित्रों, ये थी जानकारी कि लड्डू गोपाल जी को हमें रखना चाहिए या नहीं। और एक और बात, बहुत सारे लोग ये प्रश्न भी करते हैं कि हम अपने घर में कितने लड्डू गोपाल रख सकते हैं। कुछ लोग कहते हैं कि मुझे तो लड्डू गोपाल बहुत प्यारे लगते हैं, तो मैंने तो अपने बेडरूम में भी रखे हैं, मेरे ड्राइंग रूम में भी बहुत सारे हैं, मेरे मंदिर में भी हैं, छोटे से भी हैं, बड़े भी हैं और बहुत बड़ी प्रतिमा भी है। देखिए, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। लड्डू गोपाल जी की प्रतिमा, मूर्ति या स्टैचू मंदिर के अंदर आपको एक या दो ही रखना चाहिए और दूसरा भी बलराम जी का स्वरूप मान के रखें। जगह जगह लड्डू गोपाल जी को ना रखें, क्योंकि ऐसा करने से आर्थिक हानि होती है और घर परिवार में अशांति फैलती है। तो लड्डू गोपाल जी की प्रतिमा आप मंदिर में ही रखें। अगर आपके पास संतान नहीं है, संतान को लेकर आप बहुत परेशान हैं, तो लड्डू गोपाल जी की सेवा बिल्कुल ऐसे शुरू कर दीजिए जैसे वो आपकी संतान है।
बहुत जल्द आपके पास भी संतान आएगी। तो मित्रों, ये थी जानकारी कि लड्डू गोपाल जी की सेवा हमें कैसे करनी चाहिए, क्या लड्डू गोपाल हमें अपने घर में रखने चाहिए और क्या हमें लड्डू गोपाल जी की प्रतिमा गिफ्ट में या उपहार स्वरूप देनी चाहिए। उम्मीद करती हूँ आज की जानकारी आपके लिए बहुत ही लाभकारी साबित होगी। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर करें। वीडियो से संबंधित यदि आपका कोई प्रश्न है तो वीडियो के ही कमेंट बॉक्स में लिखकर आप पूछ सकते हैं। जय माता दी, आपका दिन शुभ हो।